नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में और आज हम बनाने वाले हैं कुछ झटपट जल्दी से बनने वाला रेसिपी। तो आइए हम देखते हैं कि हम क्या बना रहे हैं और कितना जल्दी बनता है। सब्जियों का आजकल बहुत सारे वैरायटी है, हम घर में भी दो तीन टाइप का सब्ज़ी बनाते हैं। उसमें एक वैरायटी आप ये पेश कर सकते हैं क्योंकि ये फटाफट और जल्दी बनता है। बच्चों को भी बहुत पसंद आता है, ज़्यादा तीखी और नहीं बनता है, बहुत ही लाजवाब सब्ज़ी बनता है। तो गोभी का सीज़न चल रहा है तो हम ये गोभी को बहुत बारीक कट करके रखे हैं। ये देख सकते हैं, फ्लावर सिर्फ़ फ्लावर्स कट करना है, इतना छोटा छोटा। इसको अच्छे से पानी को छान लेना है, पानी बिल्कुल अच्छे से निकाल लेना है। हम एक गोभी के सिर्फ़ फ्लावर कट करके रखे हैं, डंडल नहीं है इसके अंदर। हम बनाने वाले हैं गोभी भुज्जी, जो 15 से 20 मिनट में आपका फटाफट बन के तैयार हो जाता है और आप ऑफ़िस में भी लेके जा सकते हैं या बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। तो गोभी के साथ हमने लिया है दो कटा हुआ मीडियम साइज़ का प्याज कट करके रखा हुआ है। कलर के लिए हमने लिया है हल्दी एक बड़ा चम्मच। इसमें हमने थोड़ा सा जीरा लिया है तड़के के लिए हाफ़ चम्मच। और हमारे पास है कटा हुआ नौ से दस कलियाँ हैं लहसुन का जो कट करके रखा है और नौ से दस ये हरी मिर्च है जो हमने कट करके रखा हुआ है। और हमारे पास है ऑयल, आपके घर में जो रिफाइंड ऑयल जो भी यूज़ होता है आप यूज़ कर सकती हैं। और हमने लिया है नमक नमक हमारा स्वाद अनुसार। पहले हमने ये गैस को ऑन कर लिया है, कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने दें। और ये बहुत बिना मसाले का बहुत बेहतरीन सब्ज़ी बनता है। और ये ज़रूर घर में ट्राई करें। एक बड़ा चम्मच हम ये ऑयल डाल देते हैं इसके अंदर। हमें थोड़ा सा ये कम लग रहा है, थोड़ा सा और डाल, क्योंकि ये भुज्जी है, थोड़ा फ्राई टाइप का बनता है और बहुत ही बहुत ही क्रिस्पी, बहुत बढ़िया, बहुत लजीज बनता है। ये कोई भी खा सकता है, छोटे बच्चे को भी तो कुछ ज़्यादा ही पसंद आता है। कढ़ाई अच्छे से गर्म होने देंगे। गैस को अच्छी तरह से पूरा फुल पे रखा है हमने। कढ़ाई जब हमारा गर्म हो जाएगा उसे हम थोड़ा मीडियम साइज़ कर लेंगे। तेल गर्म हो रखा है, हम इसके अंदर जीरा डाल दिए। जीरा हमारा चटकने लगा है। जीरे जीरे को हमारा अच्छे से पहले भून लेने। ये देखिए जीरा हमारा चटक गया है। गैस का जो फ्लेम है उसे मीडियम कर लेंगे। इसी के साथ हम कटा हुआ लहसुन और मिर्च डाल देंगे इसके अंदर। इसको थोड़ा ब्राउन होने तक भूनेंगे। ये देखिए लहसुन और प्याज हमारा, ये सॉरी लहसुन और मिर्च थोड़ा ब्राउन हो चुका है। इसके अंदर हम ऐड कर देंगे ये प्याज कटा हुआ और इसको थोड़ा सा ब्राउन कर लेंगे।
बहुत ही बेहतरीन सब्ज़ी बनता है, बिल्कुल बिना मसाले के चटपटा सब्ज़ी और बहुत बढ़िया लगता है खाने में। आप एक वैरायटी इसको भी रख सकते हैं सब्ज़ी के साथ। ये देखिए, प्याज हमारा अभी भुना नहीं है, थोड़ा सा और इसको और ब्राउन करेंगे। उसके बाद हम इसमें हल्दी और नमक ऐड करेंगे। थोड़ा सा और फ्राई कर लेते हैं प्याज को। ये देखिए, थोड़ा सा हमारा गोल्डन हो चुका है, इसको ज़्यादा जलाना नहीं है। ये देखिए, इसके अंदर ही हम कलर के लिए ऐड कर देंगे हल्दी। ये इसमें छोटा स्पून से हमने एक स्पून जो है हल्दी डाला हुआ है कलर के लिए। इसको एक, बस एक मिनट पका लें ताकि हल्दी का कच्चापन ना रहे। ये देखिए, कलरफुल हो गया है, बिल्कुल देख के बहुत ही प्यारा लग दिख रहा है। और इसी के साथ ऐड कर देंगे हम गोभी, जो हमने कट करके रखा हुआ, बिल्कुल बारीक गोभी कटना है। ये देखिए, और ये हमारा फटाफट सब्ज़ी बनके तैयार हो चुका है। ये देखिए, बहुत जल्दी बनेगा सब्ज़ी ये। और ये देखिए, गोभी को हमने अच्छे से इसमें मिक्स कर लिया है। आपके पास एक और ऑप्शन है, गैस को बिल्कुल ऑफ कर दे, सॉरी बिल्कुल लो कर ले। आपके पास एक और ऑप्शन है, हमने इसमें ग्रीन चिल्ली जो है यूज़ किया है। आप चाहें तो इसमें रेड वाला जो साबुत चिल्ली आता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। वो भी बहुत बहुत टेस्टी है, बहुत लाजवाब बनता है। हमने इसमें इसलिए कच्चा दिखाया है क्योंकि बहुत लोग रेड वाला जो मिर्ची होती है वो पसंद नहीं करते, इसलिए हमने ग्रीन डाला है। आप रेड भी डाल डाल सकते हो। इसको हम थोड़ी देर के लिए ढक के रख देंगे, बिल्कुल लो मीडियम पे कर देंगे इसको और ऑफ कर, और रख देंगे ढक। और ये हम अपना सब्जी एक बार चेक कर लेते हैं। सब्जी हमारा सॉफ्ट हो चुका है हल्का हल्का। इसी के साथ हम ऐड कर देंगे इसमें नमक ताकि सब्जी अच्छे से गल जाए। और ये देखिए कितना कलरफुल दिख रहा है। अब नमक हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार, जितनी की इसमें ज़रूरत है। और इसको अच्छे से मिक्स करके और फिर से इसको अभी हमने एक मिनट के लिए ढक के रखा था, फिर हमने नमक ऐड कर दिया है। अब कम से कम इसको चार पाँच मिनट के लिए इसको ढक दे, पर बीच बीच में एक दो बार ज़रूर चला लें। आइए हम अपने सब्जी को चेक कर लेते हैं। सब्जी हमारा बन गया है। थोड़ा सा इसको चेक कर लेते हैं, गोभी गला है नहीं गला है। हमने बहुत बारीक गोभी कट करके डाला था, फिर भी एक बार चेक कर लेते हैं। थोड़ा सा बच गया है, थोड़ा सा और पकेगा, फिर हमारा सब्जी बन के रेडी हो जाएगा। थोड़ी देर के लिए हम इसको और ढक लेते हैं बस।
आइए अपने सब्ज़ी एक बार चेक कर लेते हैं। एक मिनट हो गया है, सब्ज़ी हमारा बिल्कुल बन गया है। देखिए, देख के ही लग रहा होगा सब्ज़ी बिल्कुल गल गया है। और अब हम सब्ज़ी को सर्व कर लेते हैं। ये देखिए, बिल्कुल बेहतरीन सब्ज़ी बन के तैयार हो गया है। अब हम इसको बाहर निकाल लेते हैं। आप इसको आराम से पराठे या रोटी के साथ खा सकते हैं। दाल बना लीजिए, उसके साथ एक ऑप्शन है ये आपको गोभी भुजिया के, या गरम गरम आप रोटी के साथ घी लगा के खाइए, इतना बढ़िया लगेगा, बाकी सब्ज़ी खाना भूल जाएँगे आप। और कोई मसाला नहीं है इसमें, पर बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बनता है ये। बिल्कुल ज़रूर ये रेसिपी घर में ट्राई करें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, शेयर करें दोस्तों में, फ्रेंडों में। ये देखिए, दोस्त में शेयर करें। Thank you.